और वेव फ्रेंट में क्या डिस्कस किया था? कि आपकी कोई भी अगर लाइट है, वाइब्रेशन जनरेट होंगी, जिसको वेवलेट्स बोलते हैं, वेवलेट्स की वज़े से वेव फ्रेंट जनरेट होगा, और हम अर्थ के उपर जो एक्सपेरिमेंट करते हैं, उसमें जो वेव फ्रेंट होता है, वो कैसे कंसिडर करते हैं? एक प्लेन वेव फ्रेंट, एक प्लेन वेव फ्रेंट, डिस्कस किया, आज मैं क्या करूंगा? डिस्कस करूंगा, reflection और reflection दो लोज है reflection और reflection में चाहे ray optics हो चाहे wave optics हो ये सिर्फ हमारा मानने है कि हमारी light wave है या हमारी light ray है हम सिर्फ मानते है ना तो आज तक किसी को ray दिखी ना ही आज तक किसी को wave दिखी क्या आज तक किसी को wave दिखी क्या आपको wave दिख रही है नहीं दिख रही, क्या आपको रे दिख रही है, रे भी नहीं दिख रही है, हम सिरफ यह मानते हैं, और कुछ experiments का answer ढूडने की कोशिश करते हैं, कि वो experiments ऐसे behave क्यों करते हैं, इसलिए हमने अपने optics को दो parts में डिवाइड किया हुआ है, wave and ray optics, point number one, light eye mirror के उपर पड़ी, तकर आई और चली गई, ठीक, light eye means कुछ students, अगर उसको ray optics की form में देख रहे हैं, तो वो क्या बोलेंगे, light की rays आई, तकर हुई mirror के साथ, और after reflection वो चली गई, कुछ लोग यह बोलते हैं, कि सर, जो light है, ठीक है, वो ray है, बट क्योंकि light vibrations की form से generate हो रही हैं, क्योंकि vibrations हैं, क्योंकि disturbances हैं, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ, कि disturbance हाई, disturbances mirror से टकराई, और टकराके disturbance हाके चली गई, एक ही बात रही है, से अगर मैं ray optics लेता हूँ, और अगर मैं ray की help से इस concept को समझाता हूँ, तो ray की help से समझाना बड़ा असान है, क्योंकि एक ray आ रही है, टकर होने के बात वो जा रही है, कोई problem नहीं, और अगर मैं wave की form में समझाना चाहता हूँ, तो मेरे को क्या consider करना पड़ेगा wave front, wave front, wave front की help से इस concept को कैसे समझाया जा सकता है, यह हमारा topic है, और यह topic के बाद कम से कम मैं यह बोल सकता हूँ, कि wave front की help से, अगर मैं reflection और reflection की law प्रूव कर दूँ, कि चाहे ray optics हैं, चाहे wave optics हैं, दोनों के theory सेम है, दोनों में law of reflection और law of reflection फॉलो किया जाता है, ठीक है आता? wave में भी करेंगे, wave में भी करेंगे, तो पहले wave optics start किया, तो पहले हम wave optics से study करेंगे, क्योंकि हमने hygiene principle last time किये थे, और hygiene principle के accordingly, wave front आगे move कर रहा है, hygiene principle के accordingly, अगर मान लो यह मेरी disturbance है, particle disturb हो रहा है spherical की form में, यह मेरी disturbance है, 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 and so vigor, ह्र words अole करने के देखके में आ प्र लोड़री में गिर 29, जो अजन सकंगे में जो नने के दननो तो ये क्या बन reiterated अजन्हों करके। ये थी क्या उंत जेन ने ईटर्सट ये जhãक्ल को ख RIGHT है येखे डिस्टरबंस ने wave optics में क्या नाम लेते हैं? wave leds tangent draw किया tangent draw करके ये क्या बन गया? एक wave front ये भी point clear है तो ये सब इस तरीके से जितनी मरजी आप disturbance दिस जिनरेट करवालो जितनी मरजी करवालो, tangent draw करो होगे तो आपका कौनसा wave front आड़ा? clean wave front आ रहा है इसमें किसी को कोई प्रब्लम, बिर्कुल ठीक है, अब हाईजन्स प्रिंसिपल के एक बड़ी इंपोर्टेंट चीज याद कर लो, आपका कोई भी लोग प्रूफ हो सकता है, अगर आप ये चीज याद रखोगे, वो क्या, कि जब भी एक डिस्टर्बेंस, दूसरी डिस्टर्बेंस को जिनरेट करवाती है, इसमें इसको जिनरेट करवाया, इसमें इसको जिनरेट करवाया, इसमें इसको पुड्यूस करवाया, इसमें इसको पुड्यूस करवाया, कि उतने टाइम में यहां से यहां पहुंचेगी, उतने टाइम में यहां से यहां पहुंचेगी, इसमें कोई प्रब्लम, यह याद रखने हैं, यह हाइजर्स की थियोरी है, और हाइजर्स प्रिसिपल के accordingly, time taken to move from one wavefront to another wavefront is always same, तो यह मेरा यहां से यहां से यहां time T, यहां से यहां time T, और यहां से यहां time T, बस एक चीज़ याद रखना, बाकी everything is होते हैं, यहां दे क्लियर है, कोई doubt इसमें, यह मैंनी बता रहा हूं, यह थियोरी बता रही है, आपकी है हाइजर्स का hypothesis है, ठीक है यहां तक, चलें आगे, यह यूज करने वाला हूं, इसलिए आपको पहले से बता दिया, अब आजाओ, reflection on the basis of wave theory, law of reflection proof करने जा रहे हैं, किसी को जरा से भी problem हो, तो please साथ की साथ हाथ कड़ा करते पूछे, क्योंकि इसमें फिर से imagination वाला पार्ट बहुत है, और सब कुल डिपेंड दरेगा मेरे बोलने पे, कि मैं कितना अच्छा बोलता हूं, उसके उपर कितना अच्छा बोलूँगा, उतने अच्छी imagination होगी आपकी उतना video concept समझाएगा, ठीक, तो इसलिए wave optics करवाना और समझना तो नहीं थोड़ा मुश्किल वाने जाते हैं, सिरब तो यह क्या है, यह वेव है, यह वेव भी नहीं है, यह disturbances है, यह disturbances है, मैं आपको समझाना चाटा हूँ, एक mirror है, यह आपके पास छी mirror है, गिरह ऐक wave front ईया, यह एक …परन डारे ऐसे है, वेवर उन पलीन है यह वेवर प्रून पीछे से आरहे वेफरंट आ रहा है वेफरंट आ रहा है वेफरंट आ रहा है और वेफरंट आ रहा है ठीक मतलब लाइट का एक प्लीन आ रहा है एक वेफरंट आ रहा है मिरर के उपर टकराएगा और वेफरंट आया था वेफरंट की फॉर्म में डिस्टर्बेंस आके जाएगी या इन शॉर्ट ऐसे बोलें, इस्टर्बेंसिस आ रही है, इस्टर्बेंसिस के उपर टेंजन ड्रॉ करोगे, वेवर्फरंट आ रहे है, टक्कर होई शिशे से, इस्टर्बेंसिस आले चली गई, जाएंगी भी कैसे, तो से in the form of वेवर्परंट्स, वेवर्परंट्स आरे हैं, वेवर्परंट्स यारे हैं, कोई डॉट इसना, रेज नहीं है, तो मैं तống के बनाखा कई कगा स्मझाए है, यह ब्लू कलर का समझ आह रहा है, वेवर्परंट्स हैं, मैं आपको disturbances भी जिखा सकता हूँ इसके अंदर अगर मैं disturbances जिखा हूँ तो ये disturbance है disturbance है, disturbance है, disturbance है, disturbance है इन्होंने next disturbances generate की इन्होंने next disturbances generate की इन्होंने next disturbances generate की कुछ ऐसा diagram है समझ आ रहे हैं आतर और उसी तरीके से ये disturbances आगे आई यह disturbances आगे आएंगे यह disturbances आगे आएंगे कुछ इस तरीके से और फिर क्या होगा यह disturbance इस disturbance को ना मैं line से draw करना चाहता हूँ कुछ इस तरीके से यह disturbance को मैंसे मतलब यह वो set of disturbances है जो एक के पीछे एक चल रही है यह वो set of disturbances है जो एक के पीछे एक चल रही है यह वो set of disturbances है जो एक के पीछे एक है कुछ इस तरीके से समझा रहा है आतर डियागरम समझा रहा है यह disturbances है और यह जो मैंने डियागरम में आपके assignment में डियागरम मना हुआ है वो raise नहीं है वो यही green color की lines है जो यह denote कर रही है कि इसके green color की line spheres के center में से पास हो रही है और spheres spherical disturbances आ रही है शीशे से टकरा रही है और टकरा के वापन दिखा रही है और अगर वापन जाने की बात करते हो तो यह disturbance जो सबसे पहले आई सबसे पहले कि शीशे mirror पे आ गई यह सबसे पहले reflect होगी यह disturbance थोड़ी late reflect होगी यह disturbance सबसे end में reflect होगी और यह जो disturbances है यह जा कैसे रही है यह इस तरीके से जाएंगी यह इस तरीके से जाएंगी और यह इस तरीके से जाएंगी कुछ idea बता लग रहे है तो मैं इतनों complex diagram अगर आपको दिखाऊंगा अपने copy में तो आप इसको बनाऊगे कैसे आप समझी नहीं पाऊगे कि स्फेर्स क्या रिपुसरिंट कर रहे है तो अब इसे लिए मैंने क्या किया मैंने diagram ऐसे बनाया यह एक wavefront है यह क्या है disturbances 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 इनके बीच में भी disturbance है पर मैं draw नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बहुत complex diagram हो जाएगा समझ आया यहाँ तो यह line alone कुछ लिए है यह basically wavelets है ठीक यहाँ तो किसी को को doubt is में ठीक next तो मैं बहुत सरे wavefront बना सकता हूँ यहाँ पर तो क्या जरूरत पढ़िए मेरे को इतने wavefront ड्रो करने की मेरे को एक चीज़ मालूम है यह मेरा आखरी wavefront है आखरी आखरी में इसके बनेगा नहीं बनेगा यह वो आखरी wavefront है जो हवा में था जो air में था क्योंकि इसके बाद इसने किसको टच कर लिया मिरर को टच कर लिया अब यह wavefront की direction after reflection क्या हो जाएगी change मुड़ जाएगा wavefront without इसमे clear है तो wavefront अपनी direction change कर लेगा देखें जरा कैसे यह मेरा एक wavefront है जो आखरी wavefront है इसके बाद एक problem हो गई problem यह हो गई कि यह जो आपका आपकी disturbance हा रही है पहले यह सारे इकठे एक लाइन में जा रहे थे सीज़ा जा रहे थे तो तब तक तो यह wavefront बन रहा था इसमें कोई problem नहीं है लेकिन इस particle ने अपनी direction क्या कर ली change यह इस तरफ जाना इसने start कर लिया प्रिकिस की क्या हो गई reflection हो गई इसने पना रास्ता चेंज कर लिया अब जो बाकी disturbance है यह अभी भी क्या कर रही है यह अभी भी यहां से यहां यहां से अ mirror को touch करेंगी थोड़ी late अपना रास्ता चेंज करेंगी next जो और तीसरी है वो यहां से यहां से यहां सबसे late strike करेंगी और late चलेंगी clear है यहां तक इसमें भी कोई problem नहीं है हाईजेंस को एक चीज़ बता थी कि एक wavefront से दूसरा wavefront तब तक नहीं बनेगा जब तक आपका यह वाला जो particle है यह वाला जो particle है यह वाला particle जब तक यहां यहां से यहां नहीं आ जाता तब तक after reflection wavefront बनने बाएगा देखो आए इकटे थे जाना भी इन्होंने इकटे ही है अगर ऐसा होने लग जाए कि कुछ particle कुछ disturbances पहले निकल गई दूसरी बाद में निकल रही है तो wavefront plane कैसे बनेगा फिर तो wavefront टेड़ा हो जाएगा जब कि wavefront हमेशा क्या होता है plane plane का मतला सारे disturbances एकटी सेम स्टीट से और सेम टाइम पर टरवल कर रही है अभी तो मैं इनके उपर जब tangent रो करूँगा तो तो tangent क्या होगा tangent will be a straight line तो मैं यह तो नहीं कह सकता कि यहां से यहां इसको यह बाद में आ जाएगी यह पहले चले जाएगी बिल्कुल बलत क्योंकि जब यह हवा में आगे जाएगी after collision sorry after reflection तो क्या होगा यह सारे की सारे particles इकटी move करेंगे और यह disturbances इकटी जाना शुरू हो जाएगी और अब कहीं पर भी आप कहीं पर भी एक tangent डॉव कर लें tangent डॉव करने से wavefront क्या बनेगा आपका plane wavefront बनेगा आया plane wavefront था जाएगा भी plane wavefront लेकिन एक चीज़ आपको इस experiment से समझा जाने चाहिए क्या वो यह कि आपका जो यह last wavefront था before reflection यह कहीं first wavefront होगा after reflection इसके बीच में कोई wavefront नहीं बनने वाला योगि wavefront तब तक नहीं बनेगा जब तक सारी particles इकटे move नहीं करेंगे और इन दो wavefront के बीच में इनकी directions एकदम अलग हो चुकी है लेकिन कोई बात नहीं अलग हो नहीं दो यह कभी तो मिलेंगी जब यह मिलेंगी तो wavefront बनना start हो जाए clear है यहां तक यह imagine कर पा रहे हो कि हो क्या रहे disturbances आ रही है फिर disturbances थोड़ी जो है mismanagement होगी इनकी कोई दर जा रहा है कोई उदर जा रहा है लेकिन कोई बात नहीं कोई पहले टकर खा रहा है कोई बात में खा रहा है कोई उससे बात में खा रहा है जाएंगे यह हवा में फिर से इकटी clear है यहां तर कोई doubt किसी को इसमें तो अब इस topic का इस topic के दो काम है एक कि यह आपका अगर last wavefront था reflection से पहले तो hygiene को पता कैसे लगा कि यह मेरा जाने वाला wavefront है अब hygiene अगर experiment करता है तो अपना wavefront ऐसे बना सकता है ऐसे बना सकता है उसको कैसे पता लगा कि उसका जो wavefront है exactly ऐसे ही होगा कोई तरीका होगा तो हम तरीका देखें क्या हो सकता है method यह है ठीक जाने वाला wavefront आने वाले wavefront में तो कोई problem नहीं इमेजिन कर लिया reflection के बाद जाने वाला wavefront कैसे बनेगा उसका एक तरीका है जो मैं आपको सिखा चुका हूँ एक rule number one जाने वाला wavefront तब तक नहीं बनेगा जब तक ये particle after reflection आगे move नि करेगा ये तो clear है क्योंकि जब तक ये move नि करेगा जब तक इसकी reflection नि होगी तब तक आप कैसे expect कर सकते हो कि wavefront के तीन particle की कठे move करेंगे move नि कर सकते हैं तो हमें wait करनी पड़ेगी इसको यहाने की मान लो ये particle यहाँ पर आगया तो एक चीज़ तो clear है कि इस जाने वाले wavefront का starting point ये होगा quit out इसमें बिल्कुल clear है यहां तर ठीक next अब मेरे को नि पता कि यहाँ से line ऐसे खिंचू wavefront की ऐसे खिंचू ऐसे खिंचू या ऐसे या ऐसे मुझे समझी आ रहा है इसके लिए मैंने एक concept लगाया कि जबताग इसके टक्कर नहीं होगी कोई बात नी wavefront start नहीं होगा में को यह मालूम है कि यह vacuum या एर चल रहा है और एर में speed of light क्या होती है तो disturbances की आगे move करने की speed भी क्या रहेगी C तो माल लो इस particle ने यहां से यहां आने में time लगाया T और speed into time क्या रहता है distance C into T distance है तो hydrogen को यह मालूम है कि C पता है उसने time imagine कर लिया T second लगेंगे इस particle को यहां से यहांने में तो यह distance exactly कितना होगा C into T hydrogen को यह मालूम है अगर यह C into T है ना तो एक चीज़ को clear है कि मान लो इसकी reflection ना होती है मान लो यह classroom है यह दो wavelets है दो wavelets हैं दो wavelets हैं दो wavelets हैं तीदा जारे हैं यह इसको disturb करेगा यह इसको disturb करेगा ताइम टेकन दोनों का यहां से यहां T इसका भी T यहां से यहां पार्टिकल की मूफ करने की speed C यहां से यहां जाने की speed C यह distance कितना होगया C into T तो यह distance भी कितना होगया C into T यानि कि time सेम है velocity सेम है तो दोनों वाइबरेशन की बीच में distance भी क्या रहेगा exactly सेम तो rule no.2 vacuum में या air में दो वाइबरेशन का distance सेम होगा दो वाइबरेशन की speed सेम होगी दो वाइबरेशन का time भी सेम होगा चाहे इसका ले लो चाहे इसका ले लो अगर यह distance C into T है तो यह distance C into T है यानि कि एक wavefront से दूसरे wavefront जाने में distance कितना लगेगा C into T तो इसलिए हाईजन ने सोचा कि ठीक है अगर यह principle ऐसे लग सकता है तो अगर यह distance C into T है तो इसका मतलब यह particle भी यहां से अपने wavefront तब बनेगा जब यह particle भी exactly कितना distance कवर कर लेगा C into T यह point समझाया मैं distances क्या ले रहा हूँ एक wavefront से दूसरे wavefront तक दूसरा wavefront तब तक नहीं बनेगा जब तक particle कितना distance कवर नहीं कर लेगा C into T तो मैं भी तो यह कह रहा हूँ कि अगर फर्स्ट particle ने C into T ती distance कवर किया तो यह particle भी C into T करेगा और यह वला जो distance है जो यह वला distance है यहां से लेकर यहां तक प्लस यहां से लेकर यहां तक यह भी कितना होगा C into T क्योंकि एक wavefront से दूसरे wavefront जाने में distance क्या रहेगा exactly same और distance से इसलिए है क्योंकि C भी same है क्योंकि T भी same है ठीक है यहां तक अब चाहे wavefront तेड़ा हो जाए चाहे wavefront सीथा हो जाए लेकिन distance दो particle की मिच में exactly क्या लेना C into T अब अगर यह theory हाई जन को पता थी तो उसने बड़ा simple सी calculation की उसने गा wavefront तब तक नहीं बनेगा जाने वाला जब तक यह particle यहां नहीं आएगा और यह वाला particle अगर C into T distance कवर कर रहा है तो इस particle ने भी exactly कितना distance कवर करना है C into T तो उसने एक compass लिया इसके उपर एक compass परकार लिया r के लिए कितनी r के लिए C into T की C into T की r के हाँ से घुमा दी maths की वो geometry स्टार्ट हो गई distance यह है ना C into T, C into T स्टार्टिंग पॉइंट इसको मालूम था उसने टेंजेंट ड्रो किया यह इसका क्या बन गया जाने वाला और अकॉर्डिंग तो जमेट्री यह distance C into T है यह distance भी exactly वे इसने C into T होगा यह distance भी exactly C into T होगा आप चाहो तो अपने जमेट्री लगा के जमेट्री वक्स अगया थागया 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 सकते स्केल की है clear है ना तो हाइजर ने पार्टिकल देखे ना किसी को disturbance नजर आती है ना किसी को wavefront नजर आता है कुछ ही नजर आता है यह सिरफ hypothesis है ऐसा हुआ आगे गया और आपको प्रूव करने वाला law of reflection ठीक यहां तक यह theory है यह उसका मानने है और यह बिल्कुल सही है क्योंकि इसकी theory से बहुं साय results ऐसे आए जो मैं मानने पढ़ेंगे बिल्कुल सही ठीक यहां तक next यह point सबको clear है जो मैंने समझाया तो अब सबको जाने वाला wavefront कैसे बना वो समझ आया आने वाला तो हमने assume कर लिया था यह वाला तो after reflection जाने वाला wavefront एकदम clear हो गया उसको समझ आ गया कि जाने वाला wavefront exactly ऐसे ही जाएगा अब बड़ा simple calculation है wavefront आया था यह मेरा reflection से पहले एक wavefront है suppose करो यह मेरा normal है normal means perpendicular लग मेरा normal पर please assume करो यह normal है और अगर यह normal है तो एक चीज को clear है surface के साथ यह total angle कितना होगा 90 हो गया यह चीज clear है समझा रहा है सबको dotted red color में normal है normal means surface के ओपर normal है और क्योंकि figure 3D है this is not a line blue color की line ही है blue color का क्या है basically plane है plane समझती हो plane यह है copy है suppose करते है कि यह आपका एक normal है तो अगर यह normal है यह total angle 90 है और यह जो disturbance आ रही है इसने normal के साथ कितना angle बनाया let's say angle of incidence i angle of incidence हमेशा किस के साथ बनता है normal के साथ बनता है normal के साथ angle of incidence कितना बनाया i अगर यह आए एक और चीज वो यह कि अगर यह आपकी disturbance आ रही है अगर यह आपकी disturbances आ रही है wavelets आ रहे है और आप क्या draw कर रहे है wavefronts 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 and wavefronts तो मैंने अभी क्या किया था disturbances को line से represent किया था याज रखना इन में angle हमेशा क्या होगा 90 आपके सामने है ठीक और रहूं ना wavefront और यह जो line है disturbance की line है इनके बीच में angle हमेशा 90 तो मैं भी बोई बोल रहा हूं देखो क्या कि इसमें ये वाला जो angle होगा ये वाला यहाँ इसके और इसके बीच में क्योंकि ये wavefront है और अगर ये wavefront है अगर ये क्या है आपकी disturbance है टोटल angle कितना है 90 ये अगर आये है तो ये कितना होगा 90 90-I ये point सब क्लियर है maths है कि 90-I है तो मुझे ये भी मालूम है कि ये टोटल angle 90 है तो अगर ये 90-I है तो ये बचा होगा angle कितना होगा I ठीक है ना यहां तक मैं भी कह रहा हूं बचा होगा angle कितना मनाया मैंने I यहां तक ये समझा रहा है मैंने क्या किया इसमें मैं ये बोड़ रहा हूं कि ये टोटल angle 90 है ये भी आपस में 90 है ये आये है तो ये 90-I है ये 90-I है तो बचा होगा angle सिरफ कोई डाउट इसमें अज़ समझा रहा है सबको कोई डाउट इसमें कि उसी तरीके से ये वेर्फरंट जा रहा है ये नॉर्मल है नॉर्मल के साथ जाती भी disturbance ने angle R अगर ये R तो ये कितना होगा 90-R और अगर ये 90-R तो ये normal है तो टोटल angle 90 है तो अगर ये 90-R है तो बचावा अंगल कितना होगा सरफ R तो वही मने draw किया हुए बचावा अंगल कितना draw किया मैंने R तो एक I का मतलब angle of incidence R का मतलब angle of risk Lection और मुझे क्या प्रूव करना है इस इकल to R वेर्व अप्टिक्स के हमेशा खास बात रह गए रे की भी डागरा में मुश्किल होता है तो लाइनों को काम है प्रूव हो गया I is equal to R कैसे आ के काम करो एक ये triangle ले लो एक ये वाला triangle दूसरा ये वाला triangle देख रहे हो दो triangle different different colors में ये angle मुझे पता है 90 है ये angle मुझे पता है 90 है ये की वो disturbance वो wayfront में angle मेंशा 90 है ठीक इन दो triangle में ये दोनों angles सेम है ये side दोनों की common है ये जो distance है C into T है ये distance भी C into T है triangles concurrent हो गए RHS ठीक triangles concurrent हो गए और अगर concurrent हो गए तो ठीक है ये angle of incidence is equal to angle of reflection कोई डाउट clear रहे आतर समझ आ रहे प्रूव में कुछ नहीं करना है और एक और बात इतनी लंबी जो मैंने story बनाई पेपर उपर में कुछ नहीं पूछना किसीने पेपर में तो प्रूव करो reflection डागरम बनाने दो मिनट में आपके understanding के लिए basically हो क्या रहे ठीक है नहीं आतर कोई डाउट इसमें clear ठीक है फिर अब और clear हो जाएगा अब हम क्या करेंगे law of refraction and law of refraction refraction कब होती है जब आपका wavefront एक medium से दूसरे medium में आता है और law of refraction के बोड़त है कि अगर एक ray ray में इपका रहा हूँ प्लीस इस नाट वेव अप्टिक्स अगर एक ray एंटर करती है from rarer to rarer to denser medium तो it will went towards normal सब में study क्या हुआ है यह angle of refraction r this is refraction angle और law of refraction के पोलता है कि अगर मैं sin of angle of incidence लो दिवाइड by sin of r लो तो इनकी ratio हमेशा constant रहेगी और वो क्या है equal to mu mu is refractive index of a medium मुझे यह प्रूव करना है और अगर मैं vibrations में ray नहीं अगर मैं vibrations को लेके wavefront को लेके प्रूव कर दूँ करें start ray तो लेनी सकते कोई बात नी wavefront लेंगे अब थोड़ा और बेटर समझाएगा आप लोगों को कैसे disturbance आ रही है disturbance आ रही है यह देखो vibration रही है wavelets आ रही है wavelets आ तो बीच में भी रही है लेकिन ड्रॉण ही है यह आपका आखरी wavefront था जो बना था wavefront थो बहुत थे इसे पहले wavefront यी wavefront थे यह आपका last wavefront था क्योंकि इसके बाद हवा में wavefront नी बन पाएगा last wavefront का मतलब air में wavefront नी बन पाएगा अब next wavefront कहां पर बनेगा in water तो पानी में बनेगा problem यह है कि यहां तक को सब कुछ सही था लेकिन इसके बाद क्या हुआ आपका यह वाला जो पार्टिकल है यह पानी में इंटर हो गया जैसे यह वाटर में इंटर हो गया तो इसने अपना रास्ता क्या कर लिया change, refraction, bend हो गया कहां bend हो गया, towards, normal अब मैं आपको explanation दोंगा इसके, towards, normal क्यों shift हो गया आपको hygen बताएगा कि यह हम बोलते तो है, it bend towards, normal, towards, normal कर क्यों क्यों हो गया towards, normal यह आपको explanation देगा वेर्फरंट आपको बना के दिखाएगा कि यह towards, normal क्यों shift हो गया अग, hygen को तो पता नहीं था कर जाएगा, और पानी के अंदर वेर्फरंट तक तक नहीं बनेगा, जब तक यह vibrations अपना पूरा रास्ता कवर नहीं करते हैं, अभी तक तो हवा में वेर्फरंट चल रहा था, तो यह vibrations यहाँ पर आगई, अब पानी का वेर्फरंट तक बनेगा जब यह पार्टिकल, यह वाइब्रेशन यहाँ से यहाँ आजाए ठी अमरेका समझ आ रहा है ठीक इसमें ठीक बनाएं वाटर के अंदर वेर्फरंट, दिखाई कि किसी को कुछ नहीं देरा, दिखाई तो हाईजन को में नहीं देरा था पर हाईजन नहीं अंदाजा लगाया उसको एक रूल पता था जो मैंने आपको बिल्कुल शुरू में क्लियर कर दिया क्या? कि एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल पर जाने का टाइम हमेशा क्या रहेगा सेम या इनी शॉट एक wavelength से जब दूसरे wavelength बनता है लो हर ्टिकल का दो पार्टिकल की बिड़में टेंगन क्या रहेगा सेम कहनə का मतलब जितने टाइम में जितने टाइम ये वािब्रेशन यहां से यहां पहुंची लट से कितने टाइम में पहुंची टी उतने टाइम में ये vibration कहां पहुत चुकी होगी water में कहीं यहां पर in time T उतने टाइम में ये vibration यहां से यहां पहुँचेगी in time T तो याद रखना चाहे air हो चाहे water हो और यह भी सबको मौलूम होना चाहिए air में speed ज़ादा होती है और पानी में क्या हो जाती है कम हो जाती है चाहे कम हो चाहे जादा हो time taken एक wave front से दूसरे wave front में हमेशे क्या रहेगा same point clear है यह जिए clear है और logical बिल्कुल clear है क्योंकि इसने काफी तेजी से move करने है तो इसलिए यह हावा में रहेगा यह ठीक speed से travel कर रहे सकता distance is never same vacuum के अंदर distance same हो सकता है जैसे पिछला case था वो इसलिए same था distance क्योंकि vacuum के अंदर speed चेंज ही नहीं होती time चेंज नहीं होता तो speed into time distance भी चेंज ही होता पर यहाँ पर speed क्या हो रही है change लेकिन time कभी change नहीं होता तो अगर यह आपका last wave front था air में आपका first wave front है water में तो hygiene को एक कीव बता थी कि यह time let's say यहां से यहां तक T है speed कितनी है disturbance की यहां पर T C1 तो इसका मतलब यह distance की value कितनी होगी यह distance की value होगी C1 into T यह point की है है सबको यह distance C1 into T हो गया नवीव समझा रहे C1 into T time taken हर vibration का same है from one wave front to another wave front फिर respective की वो vacuum में travel कर रहा है या फिर वो medium में change हो रहा है तो उसको time same मालूम था उसने क्या किया इसको C2 से multiply करके C2 और time को multiply कर लिया means यहां से यहां तक का time calculate कर लिया कितना होगा इस vibration का और इस vibration का time जितना भी होगा उतना ही time यहां से यहां उतना ही time में यह particle यहां से कहीं यहां चुका होगा तो उसने क्या क्या फिर से compass लिया जमेंटी लिगा धी उसको मालूम है यह time T है तो उसको यह मालूम है कि T time में particle यहां से यहां गया होगा कितना distance कवर किया होगा इस particle ने यहां से यहां आने में C2 into T time कहा से आया, time यहां से आगया multiply किया, distance निकाल लिया तो यह distance C2 into T की आर्क लगाई यह आर्क लगा दी और उसको एक चीज मालूम है कि वेफरंट पानी में तब तक में बनेगा जब तक यह particle पानी में एंटर नी करेगा इसलिए यह time और यह time को same करके हमने value निकाल दी यह time, time की value कालकुलेट करके यह time की value कालकुलेट करके मैंने यह value निकाल दी C2 T distance निकाला और वेफरंट ड्रॉ कर लिया यह point सबको clear है अब यह time T है तो यह distance कितना है C1 T और यह distance कितना है C2 T quit out इसमें, ठीक है आंकर ठीक, आगे और last, जब यह disturbance आ रही थी first number की, यह मेरा normal है यह मेरा normal है, normal के साथ angle of incidence disturbance ने कितना बनाया, I अगर यह आए है तो मुझे यह भी मालूम है कि यह disturbance और इसके बिच में angle कितना होता है 90, तो यह कितना हो गया, 90 minus I यह और यह normal है, तो अगर यह 90 minus I है तो यह angle कितना हो गया, I same चीज है तो मैंने यह angle कितना प्रूब कर दिया, I any doubt? यह point सबको समझा रहे clear? तो इसके अंदर मैंने क्या किया फिर से देख लो, यह normal है नॉर्मल के साथ disturbance ने angle बनाया, I यह और यह perpendicular हो तो यह कितना हो गया, 90 minus I और यह और यह perpendicular हो तो यह angle कितना हो गया, I सही, उसी तरीके से यह जातीवी disturbance है, जातीवी disturbance ने normal के साथ कितना angle बनाया, R यह और यह perpendicular हो तो यह angle कितना हो गया, 90 minus R यह और यह भी perpendicular हो तो यह angle कितना हो गया, सिरफ R क्योंकि angle of reflection नॉर्मल के साथ बनते हैं तो by geometry मेरे को मालूम पढ़ गया कि यह angle आया है तो यह angle आ रहे है, यहां तक किसी को कोई doubt clear रहे यहां तर ठीक ठीक है, angle of incidence, angle of reflection doubt रहे हैं second वाले wavefront का यह वाला यह वाला बीच वाला add कर लो, c1 into t1 यहां से यहां आने का time t1 c2 into t2 where t1 plus t2 is again equal to t अब ठीक है अब आपने हम calculate कर लेना इतना बता सकता हूं कि time taken तो same होगा distance तो अलग ही होगा, वो तो c1 into ऊपर का time और c2 into नीचे का time लेकिन total time की value मेंशा t रहे अब उसके respect to कर लेना calculate corner के तो बता सकते है beech का कैसे बताएंगे और तो variable लेने पड़ेंगे अपने को मैं तो सरब total time बता सकता हूं कि beech के particle जो यहां से यहां से यहां आगया उसका total time बता सकता हूं total time के रहागा t पर beech बदा तो कुछ बताएंगीं सकता है मुझे क्या पता कि अलग लोग distances कितने लिए हैं यहां ज़र clear है सबको ठीक तो बस answer आगया एक यह triangle ले लो right angle triangle दूसरा यह right angle triangle ले लिया इस triangle में उपर वाले triangle में sine of i बताओ क्या होगा यह 90 degree है sine i is this perpendicular perpendicular का मतलब a-b divided by a-a-dash a-a-dash का मतलब यह वाला distance ले लिया sine i की ratio ले लिए ठीक है था उसी तरीके से इस triangle में sine of r निकलो क्या होगा sine of r is equal to perpendicular क्या बनेगा यह perpendicular है perpendicular इसमें यह बनेगा कितना a-b-dash a-b-dash divided by a-a-dash this distance upon this distance clear रहा है था ratio ले लिया आपने and इसी triangle के अंदर इसी में a-b a-b को क्या पूट कर सकते हैं c1 t तो पूट कर दो c1 into t c1 into t divided by a-a-dash और a-b-dash का मतलब c2 into t c2 into t divided by a-a-dash किसी को को डाउट इसमें यहादा clear है values पूट कर ली जहाँ a-b है a-b है वहाँ c1 t और जहाँ a-b-dash है a-b-dash है वहाँ c2 t ठीक सको समझा रहा है बस इसको divide कर लो दोनों equation मैंने assignment में लिखी हुई है c1 t c2 t divide करो c1 t cancel c1 का मतलब speed of flight in air c2 का मतलब speed of flight in medium प्रिंटी ratio का मतलते है mu तो prove हो गया mu is equal to sin i by sin r answer यह prove करना था न इसका answer आ यहाँ तक किसी को कोई doubt इसको समझा रहा है booklets कितने के तो लोगों को नहीं मिली अभी हाट करना booklets 1 2 तीनों को 3 इधर से वसल 4 5 6 6 जो आया नहीं आजेगा 6 ठीक मैं आपको next time को आज का दीन काम चला लो next time देगा कोई doubt किसी को इसमें ठीक है ठीक है चला यह तो wave optics जादा थाई नहीं wave optics तो अब start है interference आपका जो competition का numerical आएगा को इन topic से नहीं आएगा जो भी हम डिसकस कर रहे थे बोर्ड में कोई 2-3 नमबर का आजाए आजाए पूव करो reflection reflection हो जो मालूम नहीं आए हुआ शेव एकाद बार but competition का question और बोर्ड का question 99% इसी topic में से आएगा interference of light बहुत सही और जबर्दस topic है हम बहुत असान तरीके से करने की कुशिश करेंगे तकि बिल्कुल भी confusion नहीं और इस तरीके से में समझ आजाए कि हमारा जो concept है वो मिशा clear है और कोई objective question वहना कलत नहीं main problem इस chapter की students यह phase करते है phase, phase difference और जहाँ phase और phase difference आएगा वहाँ confusion हो जाएगी दो चीज़े इसमें use होने वाली है phase difference, path difference ठीक इस concept को हम बहुत अच्छे से study करेंगे क्या होता है phase difference क्या होता है part difference अलागी हमने AC में भी try किया था समझें की इसमें तो बहुत ही अच्छे level से हम study करेंगे ताकि हमारा question कोई भी खलत नहीं हो question आना phase difference बहीं है देखो क्या सबसे पहले हम rule सीखते है interference of light का मतलब होता है दो light का आपस में interfere करना mix होना और जब lights interfere होती है mix होती है तो they follow a principle of super position super position की definition मैं सिरफ simple और असान तरीके super position को ऐसे समझा सकता हूं कि अगर let's say एक wave आ रही है इसका crest आ गया यह crest की height 10 है और इसके exactly नीचे एक और crest आ गया जिसकी height 3 है जब यह मिलेंगी तो मेरे पास एक बड़ा crest बन जाएगा जिसकी height क्या होगी 13 होगी displacements क्या हो जाएंगी एक position पर add उसी तरीके से अगर एक wave आ रही है जिसकी displacement displacement means इसका amplitude amplitude का मतलब maximum displacement तो wave की maximum displacement 10 है इसके नीचे एक और wave आ गई जिसकी maximum displacement 3 है तो जब मैं इनको add करूंगा तो actual मैं add नहीं होंगे क्योंकि amplitude is a vector quantity क्योंकि amplitude is a vector quantity तो ये दो vector आपस में opposite हो जाएंगे तो net answer आएगा तो उपर ही लेकिन answer के आएगा सिरब 7 ये superposition हर point पर दो wave मिलेंगी depend करेगा कि upper vector कितने है lower vector कितने है अगर दोनों vector उपर की तरफ है crest crest के उपर गिर जाए तो बड़ा crest हो जाएगा दो vector same direction में add हो जाएंगे दोनों नीचे हैं तो दोनों add हो जाएंगे एग उपर एक नीचे तो दोनों subtract हो जाएंगे यहां तक कोई doubt ये superposition है मेरे साब से concept समझा गया definition में जो अमर जी कर लो definition लिखी भी होई कि according to superposition when two or more wave motion traveling through a medium superimpose upon another one another new wave is formulated with a resultant displacement y at any instant is equal to sum of displacement due to individual जो भी wave की equations है y1 y2 तो vector लगाय हुआ है y1 vector y2 vector किसी भी time पर y1 vector 10 है उबर की तरफ y2 vector 3 है नीचे की तरफ तो add करोगे तो add नी होंगे vector में subtract हो जाएंगे 10-3 7 यही रूर बता रहे है ठीक अब इससे होगा क्या पहले एक चीज़ को समझ लो जिसने भी यह experiment किया हुआ है interference का ऐसा नहीं किया उसने कि पहले experiment किया पहले उसने यह theory बनाई और फिर उसने experiment किया सबसे पहले हमेशा scientist क्या करेगा experiment करेगा फिर उसका reason जोड़ने की कोशिश करेगा यह ऐसा क्यों हुआ और फिर उसकी theory बनेगे और क्योंकि यह theory बिल्कुल सही है सही इसलिए क्योंकि यह correct explanation दे रही है एक experiment के तो experiment ऐसा क्यों हुआ उसकी explanation यह theory देगी तो यह theory एकदम सही माननी पड़ेगी आपको कि ना तो किसी ने जाके crest देखा आज तक और ना ही किसी ने टरस देखा दो lights आ रही थी दोनों मिल रही थी मिलने के बाद एक screen पे इनको गेरा गया जब screen पे गेरा तो यह observe किया गया कि किसी point पर तो दो lights गिर रही है लेकिन वहाँ पर एकदम darkness है ऐसा कैसे हो सकता है darkness तो हो रही सकती और नार्मल से ज़्यादा brightness है darkness है brightness है darkness है brightness है यह screen का pattern आ गया अब किसी को समझ नहीं हो रहा है, अजर कैसे हो सकता है, फिर उसने explanation देने की कोशिश की, ऐसा सिर्फ तभी हो सकता है, जब इस point पर कही न कहीं wave मिल रही है, और एक crest crest के उपर मिल रहा है, इस point पर कहीं न कहीं, sorry, एक crest किस के साथ मिल रहा है, rough के साथ मिल रहा है, of equal amplitude और cancel हो तो इस का मतलब एसा है कि किसी पॉइंट पर तो लाइट जादा गिर गई नॉर्मल से डबल हो गई किसी पॉइंट पर लाइट बुल भी नहीं गिरी लेकिन टोटल नर्जी की वैल्यू क्या रहेगी सब में लाइट नर्जी सेंग तो इस रिडिस्ट्रिबूशन अफ लाइ नहीं पर कम लेकिन टोटल नर्जी विल रिमेन सेंग तो इस रिडिस्ट्रिबूशन अफ लाइट नर्जी को क्या बोलते हैं इंटर्फेरेंस ओ राइट इसका एक अच्छा टाइगराम ने दिखाया भी था आपको यह रहा है कि एक वेव यहां से आ रही है एक यहां से आ अधा हो रही है उस इंटर्फेरेंस को हम क्या बोलेंगे कंस्ट्रक्टल इंटर्फेरेंस जहां पर डाक्नेस हो रही है क्रेस्ट्रफ के ऊपर गिर के कैंसल हो रहा है वहां डाक्नेस हो रही है उसको क्या बोलते हैं इंटर्फेरेंस क्लियर यहां था को डाउट कैसी को इस क्या अगर मैं दो टॉर्च ले लूँगा घर जाके दो बल्ब ले लूँगा एक सामने एक स्क्रीन रख दूँगा दो बल्ब को अन करूँगा तो क्या मेरे सामने वाल पे या स्क्रीम पे डाकनेस ब्राइटनेस ब्राइटनेस आजाएगी कभी दो ट्यूबें जल रही है द तो seven color जब seven color से interfere करेंगे तो extract कर सकते हैं लाइटी light गिरनी शुरू हो जाएगी तो इसलिए interference नॉर्मल light से कभी भी achieve नहीं हो सकता तो interference के लिए special light लेनी पड़ेगी जिसको single color light बोलते हैं एक color की light ओल ले red है तो दोनो colors क्या होने चाहिए red blue है तो दोनो colors क्या होने चाहिए blue और ऐसी light को हम क्या बोलते हैं laser light laser light single color light होती है ठीक in general laser light भी नहीं बोलना आपने बोलना है इसको mono chromatic light chromatic color mono का मत्तब single color light यह experiment किसमें exist करेगा नॉर्मल white light में exist नहीं करेगा कौनसे light में exist करेगा mono chromatic light में exist करेगा single color light होनी चाहिए rule no.1 rule no.2 आपकी जो दो lights आएंगी दो waves आएंगी एक और दो मिलेंगी जब जब मिलेंगी यह waves या जो lights हैं वो एक दम क्या होनी चाहिए आइडेंटिकल बिल्कुल आइडेंटिकल light में यह फिरोमना नजर आएगा आइडेंटिकल light के लिए क्या करूँ दो सेम कंपनी की torch ले आँँ laser lights दो सेम कंपनी के bulb ले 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 बिल्कुल सेम वोटेज, सेम कंपनी, सेम manufacturing, सब कुछ सेम और उनको जलाकर देखें , interference होगा नहीं तो bulbs सेम लगेंगे आपको manufacturing सेम है, वोटेज सेम है, 10V, 10V के bulbs हैं सब कुछ सेम है अगर आप actual में phenomenon study करो light ता तो light क्यों generate होती है because of excitation of electrons और जब electrons excite होके नीचे आते हैं तो light energy release करते हैं light अगर आप तो same company के bulb ले भी आते हो same तरीके के bulb ले भी आते हो तो इतने same होनी चाहिए कि उनके electrons की excitation भी बिल्कुल same to same हो मतलब अगर एक bulb एक लाख electrons उपर भेज रहे at the same time दूसरा bulb भी एक लाख electron ही उसी speed के साथ बिल्कुल वही electrons उपर से भेजे और जब एक लाख electron नीचे किर रहे हैं तो दूसरे के अभी एक लाख electron उसी time और उसी speed के साथ नीचे किरे ऐसा पर होई नी सकता ऐसा practically कभी नी हो सकता चाहे same manufacturing है चाहे same bulbs है तो identical sources 100% identical sources exist करते ही नीचे तो इसके लिए क्या कि आप दो बल्ब exactly same light को release कर नी सकते हैं तो इसने क्या किया experiment में scientist ने एक ही bulb रख लिया बल्ब ही किया इसके आगे एक screen लगा दी यह screen लगा दी and इसमें दो slits कर दिये दो holes कर दिये दो slits चोटी-चोटी इससे किया हुआ यही light जब यह screen के इस पार जाएगी तो यह यहां से बाहर निकलेगी एक light यहां से बाहर निकलेगी और आपस में क्या होनी शुरो जाएँगी इंट्रफेर अडेंटिकल सोर्स है एक ही सोर्स है ठीक तो अब कोई confusion ही नहीं है क्योंकि दो bulb यूज ही नहीं किया बल्ब एक ही यूज किया और दो sources बना दी है जिसमें से दो अलगलग टाइप की lights निकल रही है तो इसी वी experiment का नाम है double slit experiment आप चेक कर सकते हो next topic आपका यही है double slit क्यों बोलते हैं समझ आया क्योंकि आपको identical sources चाहिए और इन identical sources को बोलते हैं coherent sources coherent sources coherent sources coherent का मतलब identical wave generate करेंगी identical light generate होंगी और same electron same phase में move करेंगे अगर एक electron उपर जा रहा है तो दूसरे electron में at the same time दोनों के दोनों एकथे उपर जा रहा है और एकथे नीचे कर रहा है इसको ऐसे sources को हम क्या बोलते हैं coherent sources तो यह basic conditions है अगर आप एक्सपेरिमेंट करवाना चाहते हो तो एक condition है light monochromatic होनी चाहिए और दूसरी condition है कि आपके sources coherent होनी चाहिए अब experiment स्टार्ट करते हैं और experiment किस ने किया था यंग्स scientist ने किया था तो experiment का पूरा नाम है यंग्स double slit experiment जब आपका बोर्ड का exam आएगा उसमें question में तो आना ही है question में बिल्कुल ने लिखा होगा यंग्स double slit experiment question में लिखा होगा YDSC तो यंग्स double slit कईवाल ऐसा हो जाता है और इसमें मैं उस दिन को नहीं भूल सकता मैं पूरा एक कॉमेनी किना chapter है यह मैंने पहले ही बताया होगा आपको तीन साल पहले का पेपर आप चेक करना कॉमेनी किने chapter में बहुत बढ़ी है मैंने कड़ाया और बहुत सपो आता था बहुत पूरा लोगों ने assignment दियाग की हुई थी और एक लाइन आती है line of sight line of sight कि एक grave travel करती है straight line में line of sight और paper में question आगया line of sight question paper में आगया what is LOS 5-7 बच्चे paper चोड़ाए question चोड़ाए क्योंकि मैं तो line of sight बढ़ताया मैं तो बताया ही नहीं कि LOS भी होता है अब वो question आगया LOS वो कहते है कि loss क्या होता है बता नहीं वो था line of sight अब कि इस चीज़ को confusion बढ़ूर करने के लिए इसलिए मैं साल साल बताता रहूंगा कि जिन question में short form use होती है उनमें बता दूँ कि short form use होती है तो यह आप डियो अपने का question चोड़ा वो यंज दूसलिट के स्वेड में इस सोचके ठीक है next इस पर आजाते है इसके उपर तो बाद में आएंगे या तक तो पता नहीं है पहुंचेंगे नहीं पहुंचेंगे अभी हम क्या करने वाले हैं देखो इस experiment को अच्छे से study करने वाले हैं और हम अपने तरीके से study करेंगे कि हुआ क्या था ठीक यह मेरा तरीक है इंदी एंड यंग्स डबल स्ट एक्सपरिमेंट बात यही करेगा लेकिन वह mathematically करेगा मैं अंदाजा लगा रहा हूं कि ऐसा कुछ हुआ होगा और हम दोनों के results सेम हो जाएंगे अब यह जिखाता हूं कैसे suppose करो एक मिनिट के लिए यह एक slit है यह एक hole है इसमें से light bar निकलेगी यह आठकी एक screen है एक मिनिट के लिए इसमें देखो कि यह एक point है एक wave यहां से निकल हो रही है कितनी waves एक ट्रेस्ट और ट्रफ को एक wave बोलते है एक दो तीन चार और पांच ठीक पांच waves है वालो पांच waves का मतलब math के according एक wave का मतलब angle covered कितना 2 pi 2 pi 2 pi 2 pi 2 pi 5 x 2 pi total कितना हो गया angle 10 pi किसी को doubt इसमें ठीक है न एक wave का मतलब 2 pi पांच wave बनी तो total angle 10 pi ठीक नहाजत की जा रहे अर physics में इसको angle बोलते है maths में इसको क्या बोलते है sorry physics में इसको angle बोलते है और physics में इसको phase बोलते है phase तो wave ने कितना phase कबर कर लिया 10 pi को doubt suppose suppose यहां से भी wave निकल रही है 1 wave 2 wave 3 wave 4 wave 5 wave 6 6 7 मालो यहां पर 7 है डाइगराम समझ सकते हो कि अथा उसकी पॉइंट पर जाएगा 7 waves 1 wave का मतलब angle को बढ़ 2 pi 7 wave का मतलब put out इसमें तो यह इसका क्या आगया phase आगया ठीक है आता और अगर में कहूं कि इनका phase difference कितने है phase difference वर्ड बड़ा common है तब क्या बोलोगे दोनों के phase को माइनस करए 14 pi मेंसे 10 pi माइनस करेंगे तो answer क्या आगया 4 pi ठीक है क्या आगया दोनों waves का phase difference तो आज के बाद जब मैं phase difference बोलूँगा दो waves का आप समझ जाएंगे phase difference का मतलब एक wave ने कितना angle कवर किया दूसे ने कितना angle कवर किया और दोनों angles का मैं क्या निकाल रहा हूँ difference any doubt मैं को ठीक है या अतल maths का concept है क्या सोचो ये एक wave है एक दो तीन तोटल एंगल 6 pi तीन wave का मतलब 2 pi से multiply करके 6 pi माल लो एक और wave है काउंट कर लेते हैं एक दो तीन चार और पांच पांच का मतलब 10 pi ठीक clear है अगर मैं इन दोनों base को इसको एक्स्टेंड भी कर लो एक्स्टेंड भी कर लो यहा तक तो नीचे ला diagram बन जाएगा नीचे वाला diagram बनने का मतलब है कि हर truff के नीचे truff आ रहे crest के ऊपर crest आ रहे ठीक है न क्योंकि इनमें maths का concept है maths वाले थोड़ा साथ इसनी स्थल्जी समझेंगे क्योंकि इसमें मैं 2 pi का multiple ले रहा हूं ध्यान से चेक करो या फिर मैं इसको ऐसे बोलता हूं मैं pi का even multiple ले रहा हूं even समझते हो even का मतलब या तो 0 pi या फिर 2 pi या फिर 4 pi या 6 pi या 8 pi 10 pi ये सब even multiple of pi हैं और अगर ऐसा हुआ कि अगर मैं इन दोनों के phases को minus करों तो मेरे पास आंसर क्या आता है 4 pi ये मेरे पास किया गया phase का difference phase difference तो अगर मैं phase difference 4 pi है या अगर मेरा phase difference 0 है 0 का मतलब तो exactly यही हो गया कि अगर एक wave ने 2 pi अंगल कवर किया तो दूसमें exactly 2 pi ही कवर किया तो 2 pi minus 2 pi क्या हो गया 0 4 2 pi phase difference कव होगा जब एक wave ने कितना इंगल कवर किया 4 pi और दूसरी wave ने कितना इंगल कवर किया 2 pi दोनों को जब minus करेंगे तो में फस आंसर क्या जाएगा 2 pi सही यहां था तो भी crest crest के उपर है truff truff के उपर है तो भी क्या होने वाली है brightness इसे केस में अगर 2 wave मिल जाएगे तो cancel नहीं कर सकते है दोनों wave मिलके बड़ा crest मिलाएगे और बड़ा truff बनेगा और क्या होगी Constructural Interference यादती है रहे तो अगर 2 waves के बीच में phase difference या तो 0 हो जाए या फिर क्या हो जाए जो मेरा phase difference है या तो वो 0 हो जाए या 2 pi हो जाए या 4 pi हो जाए या 6 pi हो जाए या 8 pi हो जाए ऐसे केस में आपने हमेशा याद रखने है कि कौन सी interference होगी Constructural Interference ठीक यहां तक कोई doubt किसी को जाए clear है या रखने है आपने कि अगर 2 waves के बीच में phase difference phase difference समझते हो दोनों के angles का difference अगर even multiple of pi हो जाए तो constructive interference अगर 2 waves एक point पर किरती है phase difference 0, 2 pi, 4 pi वहाँ पर नमेशा brightness ही होगी वहाँ darkness नहीं हो सकती darkness कब होगी एक wave है यह था दो waves है और एक wave बिल्कुल इसके नीचे बना रहा हूँ मैं कैसे बना रहा हूँ एक wave मैं ऐसे बना रहा हूँ ठीक means let's say इस wave का crest crest यहां से start हो रहा है इसका crest पीछे है crest का मुकाफला crest के साथ है यह crest है यह भी crest है ठीक और अगर मैं थोड़ा size को minus कर भी दूँ एक minute के लिए कुछ ऐसा तो क्या मैं ऐसा बहुत सकता हूँ कि यह मेरा first wave का crest है यह मेरा second wave का crest है और अगर मैं पूछूँ कि इनमें difference कितने angle में तो आप यह difference मुझे कितना बताने वाले हो पाई ठीक है ना यानि कि एक wave आगे एक wave थोड़ी सी पीछे है और कितने angle पीछे है पाई अगर मैं इसकी एक wave complete भी कर देता हूँ आगे और अगर मैं इसकी भी एक wave complete कर देता हूँ आगे तो भी इनकी बीच में difference किया रहने वाला है पाई यहादा clear है suppose अगर मैं ऐसे कर दूँ मैं इसको तुपड़ा मिटा देता हूँ यहलो मैं ऐसे बात करता हूँ कि एक wave आगे है कितनी आगे है एक wave आपकी यहाँ पर है इस point पर है दूसरी wave यहाँ पर है भी तो total angle देखना कितना हुआ यहाँ से लेगे यहाँ तक complete wave का angle इतना है 2pi और यह जितना है पाई तो total इतना हो गया 3pi अगर 3pi वाला case है इसका मतलब 3pi अगर pi का difference है 2 wave में, 3pi का difference है 2 wave में, 5pi का difference है 2 wave में, 7pi का difference है 9pi का difference है, जो मर्जी करते जाओ तो मुझे मालूम है crest trust करेगा, trust crest करेगा तो कौन सी interference है आपके destructive interference है, तो ऐसे case में क्या होने वाली है darkness without this point clear है यहाँ तक यह चीज़ को clear है तो एक होगी आपके पास constructive interference एक होगी आपके पास destructive, और constructive कब होगी constructive interference तब होगी जब आपका क्या होगा even multiple of 5 0 मिलाके, 0 भी, 2 पाई भी, 4 पाई भी, 6 पाई भी and so on तो यह आपकी constructive होगी और destructive कब होगी destructive तब होगी जब angle पाई होगा, 3 पाई होगा, 5 पाई होगा and so on क्या होगी क्या होगी clear है ना और मैंने बताने की कोशिश की कि दो बाई में constructive टागरम की हिरुप से कैसे बन सकती है destructive का मतलब exactly क्या होने बाद है 5 by 2 और 5, कोई नहीं सकता आपको गए वो कैसे बता कैसे होगा कैसे होगा मैं तो अंदादा लगा रहा हूँ कि darkness तब होगी जब face differences ऐसे होगे brightness तब होगी जब face difference 2 by 4 by 6 by होगा हो सकता है किसी point पर कम darkness थोड़ी brightness भी हो हाँ उस case में आपका हो सकता है पता नहीं ना वो तो screen देखती ही बता सकता हूँ कैसा कुछ हुआ होगा किसी को ने बता क्या हुआ हो कुछ भी सकता है 90 degree होता है 60 degree होता है पर हम एकदम extreme पर काम कर रहे हैं तो या तो darkness है या फिर darkness job का pattern बना था ना वो ऐसा नहीं बना था वो ऐसा बना था एकदम darkness तो एकदम practice उसके दो ही case में कर सकते है इसका मतलब जो lights मिल रही है न किसी point पर या तो एकदम even multiple आ रहा या फिर order आ रहा है बीच में कुछ आई नहीं रहा है आई अ आ आ आ आ झाल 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 यहां तक ठीक है अब देखो मैं फिर से एक बार एक्सपेरिमेंट करता हूँ यहां से देखना फिर से एक बार वही दो वही दो स्लिट्स हैं एक और दो स्क्रीन है एक वे भी यहां से निकल रही है है एक दो तीन चार तो अभी आपने मुझे बताया चार इंटो टू पाई एट पाई फेज है ठीक है स्पोज एक दो तीन चार पाँच छे कितना हो गया ठीक है कोई स्टूडिन बोलता है कि नहीं मैं फेजिस से काम नहीं करूँगा मिर को यह बताओ कि यह फेजिस क्यों चेंज हो रहे है फेजिस इसलिए चेंज हो रहे हैं क्योंकि वेव को अलग-अलग डिस्टेंस कवर करने पड़ रहे हैं जितना जादा डिस्टेंस वेव टाबल करेगी उतनी नमबर वेव कवर करने पड़ेंगी जितनी नमबर वेव दोंगी उतना टूपाई से मल्टिपल बढ़ना शुरू हो जाएगा ऐसे ही है जितनी नमबर वेव का मतलब एक क्रेस्ट और ट्रफ की लेंथ इसके बोलते हैं वेव लेंथ तो लेंड़ पॉस्पाई जहां लेंड़ वहाँ पर यानि कि मैं क्या बोलूँगा अंगल कितना है यानिकि टूपाई का मतलब लेंथ कितनी हो गई लेंड़ तो एट पाई का मतलब लेंथ कितनी हो गई लेंड़ तो एट पाई का मतलब लेंथ कितनी हो गई लेंड़ तो एट पाई का मतलब लेंथ कितनी कवर हो गई लेंड़ लेंड़ अपने मन में ऐसा किया करो लैमड़ा की टर्म में त vào, क्या है का यहं दो यह को 2पटं से डिवाइद करो क्या हैगा तो यह क्या गया इसका फॉर लैमड़ा यहां पर फор लैमड़ा, इस वेड के पात, यह पात है रास्ता, रास्ते की लैंध है इसको बोलते है पात लैंध path length किपी है 4 lambda इसमें 6 lambda को क्या बोलते है path length इसके रास्ते की length और अगर मैं इन दोनो path की length को minus करूं तो क्या जाएगा path difference तो path difference दोनों का क्या रहा है 6 lambda minus 4 lambda यानि की 2 lambda समझा है यहां तक तो यह क्या गया path difference point clear रहे हैं यहां तक समझा रहा है part difference और phase difference क्या चीज है phase difference angles का difference है part difference length का difference है तो दो questions आ सकते हैं या तो phase difference पे आएगा या फिर part difference पे आएगा किसी पे पे आ सकते हैं ये point भी सबको clear है next अगर मैं phase difference की बाग करहू इन में तो phase difference कितना आएगा 12 pi में से क्या माइनस करेंगे 8 pi कितना आएगा 4 pi 4 pi को एक काम करो 2 pi से दिवाइट करना कितना रहा है 2 lambda सही है न 2 lambda का मतलब 4 pi होता है तो चाहे phase difference बोलो चाहे part difference बोलो बात एक ही है या तो pi की term में आंसर बोलो या फिर lambda की term में बोलो कोई problem समझा रहे है अब दी किसको कोई डाउटेस में तो एक चीज़ क्लियर है constructive interference destructive interference constructive interference तब होगी जब या तो angle मैं phase difference की language में बात कर रहा हूँ phase difference कितना होगा 0, 2 pi, 4 pi, 6 pi, 8 pi and so on destructive interference में phase difference कितना होगा pi, 3 pi, 5 pi, 7 pi, 9 pi and so on same question अगर मैं constructive में हो path difference लिखू path difference constructive interference तब होगी जब path difference 0 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda ऐसी होगा और destructive कब होगा जब path difference कितना होगा pi का मतलब lambda by 2 3 pi का मतलब 3 lambda by 2 यह lambda by 2 यह lambda by 2 यह 3 3 lambda by 2 5 lambda by 2 7 lambda by 2 9 odd multiple of lambda destructive interference और integral multiple of lambda, 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda constructive interface समझ आ रहा है यहां तर r difference, r difference में समझ आ रहा है पूरी थिओरी कि कब constructive होगी और कब destructive होगी ठीक है कोई डाउट किसी को इसमें ठीक एक चीज़ और बताओ इसमें suppose करो यह screen है और यह दो slits है ठीक माल लो एक wave आ रही है 4 pi angle की front में waves आ रही है 6 pi ठीक अगर मैं इस और माल लो यह जो wave है इसका amplitude A है ठीको न यह कोई जरूरी नहीं है कि wave का amplitude सेम हो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता amplitude जितना जादा होगा light उतनी जादा होगी brightness जादा होती है light की quantity of light जादा है amplitude जादा तो intensity भी जादा होती है waves उमने plus time में किया था नहीं किया कोई बात नहीं सुन लो अगर amplitude जादा है quantity of amount of light जादा है amplitude करना है amount of light जादा है अब यह जरूरी नहीं है कि दोनों holes में से same amount of light निकले कोई जरूरी नहीं है दोनों का amplitude same है तो special case हो जाएगा तो इसमें इसका amplitude A है तो माल लो एक मिनट के लिए इसका amplitude कितना है B है amplitude maximum displacement A की A है A की B है wave में equation अमने study की हुई है कि Y किसी भी point पर displacement wave की equation Y is A amplitude sin of क्या sin of angle और मेरी wave ने कितना angle कवर कर लिए तो इसमें 4 pi तो यहाँ पर wave की question क्या बन गई Y is equal to A sin of 4 pi उसी तरीके से मैं यहाँ पर क्या करूँना और यह Y की value पता कहाँ पर आ रही है यहाँ पर आ रही है after covering a displacement of 4 pi हर instant पर नहीं हर instant पर तो angle change हो रहा है तो यह पहले 0 angle cover करेगी फिर 1 pi फिर 2 pi फिर 3 pi फिर 4 pi तो यह 4 pi के ऊपर displacement है ठीक और अगर 3 pi पर displacement calculate करनी है तो 4 pi की जिएका 3 pi 2 pi पर Y check करना चाहती हो तो 2 pi कई पर भी तो ऐसा करते है in general ऐसा कर लेते है Y is equal to A sin of omega t ठीक है best है omega t में small t आ रहे है न और wave की standard equation में क्या होता है omega t तो होता है periodic है तो जब भी कोई चीद periodic है तो standard angle क्या होता है omega t omega t 4 pi फिट करोगे तो 4 pi पर Y आ जाएगा 2 pi फिट करोगे 2 pi पर Y आ जाएगा and so तो in general में क्या पुट करो सकता है omega t उसी तरीके से अगर मैं यह कहूँ कि इस point पर नीचे वाली wave की Y की value कितनी है तो आप क्या बोलोगे B sin of 6 pi कुछ ऐसे end point पर Y की value एक चीद मुझे बताओ कि उपर वाली equation आप मुझे बता रहे हो Y is A sin of कितनी 4 pi नीचे वाली equation में Y is equal to B sin of कितना 6 pi 6 pi को ऐसे लिख लू 4 pi प्लस को फर्क ने बढ़ता 2 pi ऐसा कर सकते हम मतलब मैं इसको compare करना चाहता हूँ उपर वाली equation के साथ 4 pi का multiplic के साथ मैंने 2 pi आड़ कर दिया या फिर ऐसा कर लेते हैं आपने बोला था कि सार ऐसे नहीं इसकी जगह ऐसे लिखो A sin omega t कोई बात नहीं नीचे वाली equation को भी ऐसे लिखते है B sin of 4 pi की जगह जैसे इसमें आपने 4 pi को किस से रिप्लेस कर वाया omega t तो यहाँ पर भी 4 pi की जगह omega t plus 5 5 का मतलब दोनों का phase difference angle का difference यहाँ कि phase difference और phase difference किता है कि इसमें 4 pi minus 2 pi is 2 pi 6 pi minus sorry 6 pi minus 4 pi is 2 pi समझ आ रहे तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ अपनी equation को और एक चीज़ लिखो अगर एक wave का suppose angle 6 pi है दूसरी wave का angle let's say 14 pi है तो ठीक है ना ऊपर वाली equation को लिख सकते है y is equal to a sin of omega t तो दूसरी वाली equation को लिखेंगे y is equal to a sin of क्या omega t plus 5 तो इन दोनों में 5 क्या बनेगा 14 pi minus 6 pi क्या हो जाएगा तो 5 क्या हो जाएगा समझ आ रहे वेडाउट इसमें तो अब मुझे एक चीज़ मालूम है कि जब मेरा experiment एक screen के उपर हो रहे दो slips है screen के उपर हो रहे अब यह depend करता है कि किस point पर मैं अपना question solve कर रहा हूँ क्या मैं यहाँ पर कर रहा हूँ अगर मैं यहाँ पर कर रहा हूँ तो 5 कुछ और है 5 का मतलब दोनों के बीच में face difference कुछ और है अगर let's say experiment यहाँ पर हो रहा है तो यहाँ का angle और यहाँ का angle का difference कुछ और है यहाँ पर 5 कुछ और है यहाँ पर 5 कुछ और है यहाँ पर 5 कुछ और है ठीक तो इसका मतलब in general अगर मैं दो waves को super impulse करवाना चाहता हूँ तो दो waves की question क्या बनेगी a sin of omega t तो दूसरे की क्या बनेगी wise a sin of omega t plus y समझा रहा है यहाँ तक कोई doubt कैसी कैसी है ठीक अभी experiment start भी निए हुआ आज का lecture ऐसी निकल गया निकला नहीं है यह पूरा chapter almost 80% खतम हो गया अगर आपने पकड़ लिया आगे कुछ निया है आगे सिर्फ maths है, way of presenting है की कैसे इन चीजों को हम सही तरह कैसी याद करेंगी ठीक है यहां तक next time almost यह chapter खतम हो जाए wave of text की theory at least 50% खतम हो जाए